हलो फार्मेसीनाड पर आपका स्वागत है आज हम टेग टेबल देख रहा है डॉक्सी साइक्लिन तो डॉक्सी साइक्लिन एक एंटिवाटिक है बेक्टेरिया उपकेल करती है अगर आपको गुन्वरिया हो या यूरिनरी ट्रेक गडनी डिसॉर्डर यूरिनरी ट्रेकं में हो सिफलेस हो तब यह डॉक्सी साइक्लिन दी जाती है एक तरह की एंटिबाटिक है ठीक दर्द निमारा प्यासकते है ठीक एंड इस आल्सु यूज्ट फर ट्रीटमेंट आफ मालेरिया एंथ्रेक्स ठीक अच्छा एक चीज है इसमें एक वरनिंग दी जाती है डॉक्सी TV को नहीं लेना चाहिए और 8 साल के बच्चों कभी भी DOCYCYCYCLYN ना दें मैं कियो है क्यों ऐसे क्योंै आट साल के बच्चों कि आप देंगे तो सबसू करें का डेंगी तो समें iF Trading इस sed irski डिशोरर जाएंगा जिनुनी घुल पीले ही प्रेमेंट्ली टीथ होते हैं वो पीले हो जाते हैं यह लो प्रिक्नेंसी बुमेंट को एधी डॉक्सिसाइक्लिन दी जा रही तो बेबी में ब्रिश्ट फुडिंग ना करा हैं नहीं तो प्रॉब्लम क्रियेट हो सकती है और अपने डॉक्टर को बता है अगर आप डॉक्सि साइक्लिन को मलेरिया हो गया और आपका करोना हुआ था तब भी डॉक्सिसाइक्लिन बहुत प्रिफर की गई थी चले आगे देखते हैं अगर डॉक्सिसाइक्लिन का डॉस आपने मिस कर दिया है तो उसे मिस कर दीजिए अगली सेडुल पर चले जाईए डॉस चारे दीज आपकी इसकिन पर रैसे साजाते हैं, भूग ज़्यादा लगेगी, इसकिन पर रैसे साजाएंगी, फेसे, चेहरे, थ्रॉट में इंफेक्शन हो रहा है, इसकिन पर ये काफी रियक्शन करती है, बिलिश्टर पड़ जाते हैं, रैसे जाते हैं, इसकिन लाल हो जाती है, दाक पेन हो रहा है something nausea हो गया vomiting हो गई या कुछ डारिया इसके में रैसे से होते तो itching होती है यह सब इसके side effect है ठीक thank you सुनने के लिए